सिदय कामल माध्य राजितम नेविकल्पम् सद सद खिल भेदा आती तमेक स्वरूपम् प्रकृति विकृति शुन्यम् नेत्यमानन्दमूर्तिम् विमलपरमहं सम् रामकृष्णं भजामहा विमलपरमहं सम् रामकृष्णं भजामहा नूतनतया आगताह बाबवह परमहं साय प्रणामं कृत्वा निर्गतवंतह श्री रामकृष्णह इशत हसित्वा मास्टरम् धर्म बोधनम् चोरे भ्यहा नरोचते अस्तु नरेंद्रस्य विशये तव किम भासते मास्टरह सहा अतीव वुत्तमह स्री रामकृष्णह पश्य तस्मिन् विद्यान रूपा बुद्धिह अपि अस्ति सहा संगीते अपि निपुनह सहा जितेंद्रियह अपि सहा न परिनयामी इति वदन्नस्ति आत्मों नत्यै विश्वा सहा आवश्य कहा मास्टरह भवां कदाचित यह अहम पापी इति भावयन भवती सहा पापी एव भवती सहा उन्नतिम्न प्राप्नोति किन्तु यह अहम भगवतह शिशुहू इति द्रिधं विश्वसिती सहा शीग्रम आत्मों नतिम् प्राप्नोति इति उक्तवानासीत। स्री राम क्रिष्णह आम विश्वासह आवश्यकह क्रिष्ण किशोरस्य कीदिशह विश्वासह सहा वदतिस्मा अहम भगवतह नाम एकवारं जपितवान अस्मी मयी पापं कथं भवेत भगवन नाम पापं नाश इत्वा शुद्धं करोती इति हलधारिनह पिता महां भक्तह स्नान समय जले स्थित्वा रक्तवर्णंच तुर्मुखं इत्यादि मंत्रो चारणं कुर्वन भगवतह ध्यानं एदा करोतिस्म तदा तस्यनेत्रे प्रेमाश्रु पूर्णे भवतहास्म कदाचित गंगायाह एडेदार घट्टं कष्चन साधुहु आगतह आसीद तम् दृष्ट्वा आगंतुम् आवाम चिंदितवंतव। तद्विषये आवाम यदा हलधारिनं उक्तवंतव। तदा हलधारी अवोचत। तस्य पंच भूतात्मक शरीरस्य दर्षनेन कहालाभः इति अनंतरं येतद्वचनं सुतवता क्रिष्ट्न किशोरेन किम् साधोहो दर्षनेन किम्लभ्यते इति हलधारी उक्तवानवा यहा राम नामवा क्रिष्ण नामवा जपति तस्य भौतिक देहा चिन्मय देहा भवति। तेन सर्वं चिन्मयं द्रिष्यते तस्य धाम चिन्मय धाम भवति इति बुरूतं। अश्रद्धया कृतैहि पूजा जपतपादि भिहि किमपि प्रयोजनं नास्ति। किम्वदसि मास्टरह आम। सट्टिम्